ये खूबसूरत सी तस्वीरें जो आप अपनी मोबाइल स्क्रीन पर देख रहे हैं, वादी कश्मीर का खूबसूरत सोनामर्ग है ये, जहां पर एक घोड़ा गाड़ी यानी एक स्नो कार्ट बहुत ज्यादा वायरल हो रहा है। इसके साथ बाहर से आए हुए टूरिस्ट जो है वो सेल्फीज ले रहे हैं और वाकई में उसकी तारीफ कर रहे हैं जिसने इसे बनाया है। हिंदी में आप इसे रथ भी कहते होंगे और जब क्रिसमस का मौसम आता है यानी क्रिसमस का सीजन आता है तब आप लोग इसे स्नो कार्ट भी कहते हैं और छोटे बच्चों को लगता है कि सेंटा क्लॉज जो है वो इसी में बैठकर आते हैं और गिफ्ट्स बांटते हैं। वैसे तो कश्मीर के लोगों में कोई भी कमी नहीं है, कश्मीर के लोग बहुत ज़्यादा टैलेंटेड हैं और फील्ड्स की बात करें हर एक फील्ड में जो है वो उनका लोहा माना गया है। कश्मीर के लोगों की अगर बात करें तो कश्मीर के लोग जो हैं वो बहुत ज़्यादा टैलेंटेड होने के साथ साथ आर्ट एंड क्राफ्ट में भी बहुत ज़्यादा आगे हैं। जब भी बर्फ़ पड़ती है तब कभी इग्लू बनाते हैं, कभी स्नोमैन बनाते हैं, कभी ये जिसे आप रथ कहते हैं हिंदी में यानी स्नो कार्ट भी बनाते हैं और कभी क्रोकोडाइल से लेकर ऐसी चीज़ें बनाते हैं जिन्हें बाहर से आए हुए टूरिस्ट इतना पसंद करते हैं और कहते हैं कि वाकई में कश्मीर जो है वो किसी जन्नत से कम नहीं। लेकिन अभी मैं आपको बता दूं ये वही सोनामर्ग है जिसकी आप खबरें सुन रहे थे और यूट्यूबर्स वहां पर जा रहे थे और वो निराश होकर वापस आ रहे थे क्योंकि जो बर्फ थी वो उन्हें नहीं दिख रही थी जिस तरह से उन्होंने सोनामर्ग के बारे में सुना था। लेकिन अब मैं आपको बता दूं कि गांदरबल जिले का सोनामर्ग बहुत ज्यादा खूबसूरत लग रहा है। ऐसे लग रहा है जिस तरह से किसी दुल्हन ने एक सफेद चादर जो है वो अपने ऊपर ओढ़ ली है और सफेद चादर में वो बहुत ज्यादा खूबसूरत लग रही है। लेकिन इसी के साथ ये वही सोनामर्ग है जहां पर कुछ दिन महीनों पहले बर्फ नहीं पड़ी थी, लेकिन कुछ दिन पहले अल्लाह ने ऐसा ऐसी सबकी दुआएं कबूल की कि ऐसा करिश्मा किया कि यहाँ पर बर्फ ही बर्फ हो गई। ये जो स्नो कार्ट है ना, जब आप इसे देखिएगा इसके बारे में मैं आपको बताती हूँ। ये स्नो कार्ट ऐसा ही नहीं है कि बर्फ को उठाया और बना दिया, इसे शेप दी गई, इस घोड़े की आंखें बनाई गई, इसे पूरा ऐसा कट किया गया कटर के साथ कि वाकई में हूबहू स्नोमैन लगे। और देखिए पूरा एक स्नो कार्ट बनाया गया है, टूरिस्ट इस पर सेल्फीज ले रहे हैं, टूरिस्ट इसकी जो रस्सी रहती है घोड़े के ऊपर यानी रथ के ऊपर उसे पकड़ रहे हैं और अपने अपने हिसाब से सेल्फीज खिंचा रहे हैं। लोग महाराष्ट्र, पुणे, बाहरी राज्यों से आए हैं और वो कह रहे हैं कि वाकई में कश्मीर किसी जन्नत से कम नहीं। कश्मीर की मैं जितनी तारीफ करूं कश्मीर की उतनी ही तारीफ जो है वो कम होगी। कश्मीर बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, कश्मीर के लोग बहुत ज़्यादा खूबसूरत हैं, कश्मीर के लोग बहुत ज़्यादा मिलनसार हैं। मैं आपको बता दूं कि टूरिज्म ने एक और स्टेप जो है वो आगे कदम रखा। अब ये जो लोग बाहर से घूमने के लिए आते हैं कश्मीरी लोगों के घर पर भी स्टे करते हैं, जिससे बिजनेस में भी बड़ा फायदा मिलता है। होटल्स में तो रहा करते थे लेकिन अब उनके घर पर भी कंफर्टेबली रहते हैं क्योंकि ये वो कश्मीर नहीं है, ये नया कश्मीर है। उस नए कश्मीर में लोग बहुत ज़्यादा खुश होते हैं और लोग आना पसंद करते हैं। तो ये खबर आप कैसी लगी जिसमें हिंदी वाला रथ, स्नो कार्ट और आपको साथ ही साथ मैं ये बता दूं कि ये जिंगल बेल वाले सेंटा क्लॉज की गाड़ी आपको कैसी लगी जो इस समय सोनामर्ग की खूबसूरती को बढ़ा रही है और सोनामर्ग की खूबसूरती बढ़ाने के साथ साथ लोग कश्मीर की तारीफ करते हुए नहीं थक रहे हैं। कभी आपने देखा होगा किसी ने क्रोकोडाइल बनाया, किसी ने इग्लू बनाया, किसी ने स्नोमैन बनाया और ऐसा हो ही नहीं सकता कि कोई टूरिस्ट सोनामर्ग घूमने जाए और वो स्नोमैन ना बनाए, जिसका नाम ही सोनामर्ग है यानी सोनामर्ग।
और वो क्यों वहां पर बर्फ नहीं गिरेगी। यानी अल्लाह की कुदरत की अगर हम बात करें तो उसकी जितनी तारीफ करें उतनी कम है, कश्मीरी लोगों की जितनी तारीफ करें उतनी कम है, कश्मीरी कल्चर भी बहुत खूबसूरत है। लेकिन इसी के साथ इस स्नो कार्ट के लिए आप क्या कहेंगे वो ज़रूर बताइएगा। और ये घोड़ा गाड़ी कौन कौन देख के आया, जो मेरे व्यूअर्स हैं वो भी बताइएगा, और जिसने नहीं देखी अब कौन देखने जा रहा है वो भी बताइएगा। जल्दी जल्दी देख लीजिएगा, क्योंकि जैसे ही ज़्यादा बर्फ़ पिघलना शुरू होगी, क्योंकि अभी फेब तक रहेगी, मार्च की एंडिंग में गए तो फिर आपको ये स्नो कार्ट नहीं दिख पाएगा। इस रथ को अगर आपको देखना है तो आपको सोनामर्ग की हसीन वादियों में जाना होगा, तब ये स्नो कार्ट आपको वहां पर दिख, दिखेगा।